banking exam में simplification बहुत इंपॉर्टेंट है। 15 क्वेश्चंस IBPS Clerk के लास्ट ईयर के मैंने लिए हैं मेमोरी बेस्ड। 6 मिनट्स टारगेट है। आप बना पाते हैं कि नहीं देखेंगे। मैं इसे सॉल्व करूंगा ये ध्यान में रख करके कि न्यू स्टूडेंट्स टेक्निक समझ सकें कि दरअसल सॉल्व करने का तरीका क्या है, कैलकुलेशन के जो डिफरेंट मेथड्स होते हैं उनका इस्तेमाल कैसे किया जाए। चलिए, बहुत मजा आएगा simplification क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए पहले क्वेश्चन में ही दिख रहा है ना, यूनिट प्लस पर 5 हो तो डबल करते हैं डिनोमिनेटर के। यहां तो न्यूमरेटर भी है और डिनोमिनेटर भी है, मजा ही आ जाएगा। मतलब क्वेश्चंस जो आप देख रहे हैं, आप इसको लिखेंगे क्या 900 से 5 लेस है तो 1800 से 10 लेस, मतलब ऐसे देखेंगे 1790 डबल कर देंगे, ठीक है, और 25 को भी डबल कर देंगे। बाकी यहां फायदा नहीं है तो कोई बात नहीं। दरअसल क्वेश्चन का मैप ऐसा होगा और आप बोलिए आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, जस्ट ये एक काम कर देने से। क्वेश्चन क्या था मैं लिख देता हूं कि ये 895 बाय 25, ठीक है, into 400 by 20 is equal to what, ये सवाल था। लेकिन बस एक काम आपने किया और आपको मजा आ गया। देखिए दिस इज 20 और कुछ नहीं करते। हम लोग बोलते हैं 50 जो है ना वो दो, वो एक और एक दो, यानी 100 को 2 टाइम्स काटता है, बस बस बस। फिर सुनिए, फिर सुनिए, फिर सुनिए, 4 से हमें 179 को मल्टीप्लाई करना है। 4 से 180 को मल्टीप्लाई कीजिए, 720 माइनस 4, 716 आंसर। कैसे किया गया? 179 इंटू 4 को वास्तव में हमने समझा 180 माइनस 1, तो मजा आया कि नहीं बताइए जरा, मजा आया कि नहीं? 720 माइनस, ये कहां से आया? 720 माइनस 4, ऐसे ये चीजें मन में होती हैं। इन टेक्निक का इस्तेमाल आप मन में कर पाते हैं और यही आपको रियल बेनिफिट देता है। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 2।
स्क्वायर रूट ऑफ 1225। वैसे तो मेथड्स हैं, इस्तेमाल करते हैं, अचानक आपको याद आता है कि बेसिक कैलकुलेशन में मैंने पढ़ा था कि यूनिट प्लस पर 5 हो तो 25 होने से 2 इंटू थ्री सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव होता है, 25 का स्क्वायर, और 35 का स्क्वायर होने से 3 इंटू फोर ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अरे ये तो वही है, अरे ये तो वही है। यानी कि दरअसल ये 35 into twelve is equal to what plus 120 है, यानी हम बोलेंगे 17 इंटू सिक्स फोर ट्वेंटी, यानी कि question mark is equal to 420 minus 120, यानी कि 300 आंसर। इसमें कई स्टेप्स मन में कर लिए गए, दिखाता हूं। दरअसल इसको हम लोग क्या करते हैं, 17 इंटू सिक्स करते हैं। मजा आ जाता है ना, ऐसा करने से मजा आ जाता है। क्वेश्चन रियल में हमारा था square root of 1225 into forty percent of 30। अरे 10% 3 होता है ना, is equal to what plus 30 into four। जल्दी बताइए, है ना, बढ़िया क्वेश्चन। अगला सवाल देखिए, third number question, what percent of 625 plus 20% of 955 is equal to 21 square। देखिए ऐसा है, क्वेश्चन लिख देता हूं, ठीक है, अच्छा रहेगा। What percent of 625 plus 20% of 955 is equal to 21 square। अरे भाई हम इसे हम इसे 10% ऑफ ऑफ 2 इधर दे के 1910 बोलेंगे कि नहीं, मजा ही आ जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन में रहेगा क्या, इसको रहने देते हैं। क्या करते हैं, what percent of 625, percentage निकालने में भी आप देखिएगा कैसे करते हैं। 191, 441 माइनस 191, लेस करने में भी दिक्कत होती है। जानते हैं इसको क्या लिखते हैं, जानते हैं इसको क्या लिखते हैं, इसको 9 ऐड कर दीजिए, 9 ऐड कर दीजिए तो 250 हो जाएगा, is equal to what percent of 625। अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट को दिक्कत होगी इसको सॉल्व करने में, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए क्या करते हैं पता है, पच्चीस से दस बार में, पच्चीस से पच्चीस बार में चालीस परसेंट है कि नहीं, फोर्टी परसेंट है कि नहीं, फोर्टी हुआ कि नहीं, बताइए बताइए बताइए। ये सब टेक्निक हैं जिनका इस्तेमाल आपको करना है, ठीक है। अगला सवाल, five to the power what plus fifteen square. अरे क्या जी, five to the power what है, ठीक है, प्लस फिफ्टीन स्क्वायर है। आप जानते हैं ये टू ट्वेंटी फाइव होता है। One seventy percent of five hundred, इसे दरअसल हम फाइव हंड्रेड परसेंट ऑफ वन सेवेंटी समझते हैं, यानी फाइव इंटू बोलते हैं, यानी एट फिफ्टी होता है, यानी ये टू ट्वेंटी फाइव होता है, ये five to the power what होता है। जल्दी बताइए। देखिए दरअसल ये क्या है, इसको हमने कहा फाइव हंड्रेड परसेंट ऑफ वन सेवेंटी, यानी फाइव टाइम्स। अब मुझे बताइए कि ये वाला, ये वाला क्या हुआ, ये लेस होगा तो सिक्स ट्वेंटी फाइव होगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है, फाइव टू द पावर फोर होगा, question mark is equal to four answer. जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, होगा कि नहीं, ठीक है, क्लियर। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव यूनिट प्लस पर हो तो डबल करते हैं। क्वेश्चन मैं लिख देता हूं, इससे सहूलियत होगी। Twelve into fifteen plus twenty seven minus what plus twenty eight percent of four hundred. ये जो क्वेश्चन आता है इसे दरअसल हम क्या करते हैं, हम करते हैं इसे बोलते हैं सिक्स इंटू थर्टी। कितना अच्छा लगता है बताइए। और इसे हम बोलते हैं ट्वेंटी एट इंटू फोर। सब कुछ इजी हो गया कि नहीं, इसका मायने यही है ना। तो अब आप देखिए, व्हाट को उधर भेज दीजिए, वन एट्टी मतलब टू हंड्रेड सेवन, ठीक है, टू हंड्रेड सेवन माइनस हंड्रेड एंड ट्वेल्व, फाइव हटा दीजिए, हंड्रेड एंड सेवन। देखिए इसमें जब भी करते हैं ना, लेस करना है, फाइव हटा दीजिए, वन हंड्रेड फाइव को लेस करेंगे नाइन्टी फाइव होगा कि नहीं। ये तरीका है सॉल्व करने का। क्लियर। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए थर्टी टू परसेंट ऑफ एट फिफ्टी, इसे हम सिक्सटीन परसेंट ऑफ 1700 कहते हैं, माइनस वॉट, और इससे इज इक्वल टू 640%, मतलब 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 600 प्लस 40 ऐसे करके बोलते हैं परसेंट ऑफ 14। ये मन में होता है, इससे कैलकुलेशन एकदम आसान हो जाता है। देखिए लिखा हुआ था 32 बाई 100 इंटू 850, ये था क्वेश्चन में, minus question mark is equal to 14 by 100 into 640, ये था ना। बताइए जल्दी बताइए, हमने इसको किया, हमने इसको किया 16 इंटू 2 इंटू 850 ऐसा कर दिया, इसके कारण ये नीचे हो गया 16 गुना 17, 16 का स्क्वायर 256 प्लस 16 272, यानी कहने का मतलब कि 272 हुआ minus what is equal to 600% mean 6 time, चौदह छह फोर्टीन सिक्स एटी फोर और 40% 5.6 89.6। अब इसको दिक्कत होती है, अक्सर दिक्कत होती है। अरे क्या दिक्कत होती है, इसे अगर हम ऐसा दे दें तो क्या हो जाए, मजा ना आ जाए। देखिए कितना अच्छा लगेगा, 282.4 minus 100 is equal to what. अच्छा लग रहा है कि नहीं बताइए। Question mark equal to 182.4 answer. ये कैलकुलेशन का तरीका है, मन में होता है, न्यू स्टूडेंट को समझ में आए इसलिए मैं लिख करके बताता हूं। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 7, इस क्वेश्चन का जो पार्ट है 170 by 34 into 25 by 5 plus 742 by 14 is equal to what. देखिए ऐसा है, इससे 53 टाइम्स, इससे 5 टाइम, 34 से 5 टाइम्स, 10 टाइम्स 340 तो हाफ। अब बचा ही क्या, बचा ही क्या, 25 प्लस 53, इसका मतलब 78 आंसर।
होगा ना? बताइए बताइए, ठीक है। आइए अगला सवाल, question number eight, how to solve. देखिए मैं बताता हूं, four and two by nine है, plus three and one by three है, plus seven and one by eighteen है, is equal to what. Solve करने का जो तरीका है, हम इसे टू से मल्टीप्लाई करते हैं, हम इसे सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, मजा ही आ जाता है। Fourteen, fourteen and four six ten and eleven by eighteen answer. होता कैसे? होता है four plus three plus seven plus four by eighteen plus six by eighteen plus one by eighteen. बोले ना कितना अच्छा लग रहा है। इसका मतलब बताइए, सॉल्व करने का ये तरीका पसंद आ रहा है आप, आप सबों को। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए कैसे बनाएंगे। Six twenty six plus three seventy four, देखिए क्या है, सबसे पहली बात है ये ट्वेंटी सेवन टाइम्स कटेगा, ठीक है। थोड़ा दूर लिखते हैं जिससे ये ना लगे कि ये पावर है। अब देखिए ये क्या है, ये तो वन थाउजेंड है जी। One thousand minus what is equal to one thirty five. इसका मतलब what is equal to eight sixty five answer. जल्दी बताइए होगा कि नहीं, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, ठीक है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, कैसे बनाएंगे? दिया हुआ है four hundred plus question mark square, question लिख देता हूं, equals twenty eight square plus square root of two fifty six. पर इसको सॉल्व कैसे करेंगे? देखिए फोर हंड्रेड है प्लस वॉट स्क्वायर है इक्वल्स सेवन एटी फोर है प्लस सिक्सटीन है, यानी एट हंड्रेड है, यानी कि फोर हंड्रेड है, यानी कि square root of eight hundred minus four hundred, यानी कि प्लस माइनस ट्वेंटी।
ये होगा, लेकिन नेग्लेक्टेड क्योंकि एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, तो हम लिखते हैं भाई 20 आंसर। अगर नन ऑफ दीज होता तो आंसर नन ऑफ दीज होता, ठीक है ना। अगला सवाल देख लीजिए एक बार, 11 नंबर क्वेश्चन, 42% ऑफ 800। देखिए देखिए देखिए, 42% ऑफ 800 plus 725 by what equals 19 square. Question को कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए 8 times 320 and 16, 336, 336 plus 725 by what is equal to 361। देखिए 300 कैंसिल, 25 यानी 29 आंसर, 29 आंसर, 29 आंसर। कैसे? ऐसे ना, ऐसे ना, ऐसे ना, 361 माइनस 336, इसका वैल्यू हुआ 25, और इस 25 से हम कैंसिल कर देते हैं 29 times. Question mark is equal to 29 answer. जल्दी बताइए, ठीक है, क्लियर, समझ में आ रहा है? अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 12, पहले क्वेश्चन लिखता हूं, ठीक है। 7.5% of 750 plus what square is equal to 52 into 11 plus 109.25। देखिए क्वेश्चन कैसा है, इसे हम बोलेंगे 75% ऑफ 75, 5625, मतलब ऐसे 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 75% ऑफ 75। हम जानते हैं 75 का स्क्वायर सात अठे छप्पन सौ पच्चीस plus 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 question mark square. 11 से मल्टीप्लिकेशन हम जानते हैं कैसे होता है, 109.25। ऐसा करते हैं, ये जो है ना 0.25 तो कैंसिल, 56 से 44 एंड 9 53, कितनी बार में कटा, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर क्या हुआ 625। इसका मतलब question mark is equal to plus minus square root of 625 यानी प्लस माइनस 25। लेकिन हमारे पास नेगेटिव नहीं है, नन ऑफ दीज नहीं है, तो 25 आंसर। अगर माइनस 25 भी लिखा होता तो वो भी आंसर होता, लेकिन अगर प्लस माइनस दोनों होता तो फिर नन ऑफ दीज होता, ठीक है ना।
क्वेश्चन नंबर 13 देखिए क्या है, मैं जस्ट लिख देता हूं। 15 into six divided by 0.18 into 5 plus 5.5 by 1.1 is equal to what? यही है ना। देखिए क्या है, डेसिमल छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए, तो, तो अठारह पचे नब्बे, पंद्रह छक नब्बे, इसके जगह पर 100 चला गया, ये उड़ गया। जल्दी बताइए होगा कि नहीं। और इसके जगह पर 5 टाइम्स में कटा, जल्दी बताइए 5 टाइम्स में कटा। ये सॉल्व करने का बेस्ट वे है कि नहीं। Question mark is equal to 105 answer. ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, 1 by three into two the power four is equal to square root of 121 plus 4 square. ये है, ये क्वेश्चन है। सॉल्व कैसे करते हैं? 1 बाई थ्री है, रहने दीजिए। Question mark to the power 4 equal to 11 into 11 plus 16 27, यानी 81, यानी कि question mark to the power 4 is equal to 81 means 3 to the power, देखिए 4, इसका मतलब question mark is equal to 3। Power same तो बेस भी सेम। और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, question number 15, how to solve. देखिए 14 बाई थ्री है प्लस 31 बाई सिक्स है, this into 45% of 240 is equal to what. देखिए इसको क्या करते हैं, इंटू 2 कर देते हैं बस। 28 मतलब 59 हुआ ना, 59 हुआ ना, 59 बाई 6 है। और इसे बोलते हैं 90% ऑफ 90%, मतलब इसको ऐसा बोलते हैं, ऐसा देखिए इसको बोलते ही नजारा बदल जाता है, 90% ऑफ 120। अब देखिए क्या हुआ, 108, 108 इंटू 108, ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं भी कर सकते हैं। जानते हैं कैसे? हम क्या करते हैं, जो 6 आता है ना, 6, एक बार लिख के दिखाता हूं। ये जो आया ना 45% ऑफ, ऑफ, ऑफ 240, हम लोग क्या करते हैं, इसको सुविधा के लिए बोलते हैं 6 से, देखिए ये जो पोर्शन है into 45% of 240 is equal to what, ये क्वेश्चन है ना। हम लोग क्या करते हैं इसको, कुछ नहीं, 6 से 40 बस हो गया 180। जल्दी बताइए, माने 18, यानी ये हुआ 1800, माने देखिए 45% है ना, तो 4 टाइम्स अगर करेंगे 180 यानी 18, 59 into 18 is equal to what. इसे हम समझते हैं ऐसे करके 60 माइनस 1, इससे मन में कैलकुलेशन हो जाता है। 1080 माइनस 18 यानी कि 1062 आंसर। जल्दी बताइए, क्लियर? कैसा लगा ये सेशन, मजा आया कि नहीं? simplification क्वेश्चन को सॉल्व करने का अलग ही तरीका होता है कि नहीं? Okay, all the best, bye.